Hello friends, welcome to study tricks. इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं general science youth competition times की, जिसमें हम केमिस्ट्री का पार्ट नंबर ग्यारह डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले हमने केमिस्ट्री के दस पार्ट क्लियर करा चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है उन्हें भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा फिजिक्स के भी हम और बायो के भी पार्ट्स इसी बुक के हम करा रहे हैं, उन्हें भी आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, उस लवण का उदाहरण निम्न में से कौन सा है जिसके जलीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। फ्रेंड्स, पीएच क्या होता है? तो किसी भी विलयन में हाइड्रोजन आयन यानी कि H plus ion की सांद्रता की माप है। ये किसी विलयन की अम्लता या क्षारता को दर्शाता है। जिस विलयन में जितने कम हाइड्रोजन आयन होंगे उस विलयन में पीएच मान उतना ही ज़्यादा होगा। पीएच स्केल जीरो से चौदह तक होती है। सात, जीरो से सात के बीच क्या होते हैं? अम्ल, और सात से चौदह के बीच क्या होते हैं? क्षार, क्षारीय विलयन। और सात में हम क्या कहते हैं? विलयन हमारा कैसा है? उदासीन। कैसा है? उदासीन। तो इसमें आपसे पूछा गया है सात से कम किसका होगा? तो फ्रेंड्स, अमोनियम क्लोराइड का सात से कम होगा क्योंकि ये अम्लीय होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, लवणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? फ्रेंड्स, वे पदार्थ जो किसी अम्ल या क्षार से अभिक्रिया कर कर, यानी कि लवण की बात करते हैं तो अम्ल प्लस क्षार, अम्ल पर क्षार की जब हम अभिक्रिया कराते हैं तब क्या मिलता है हमें? लवण, और क्या मिलता है फ्रेंड्स? जल। तो इसी अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उदासीनीकरण यानी न्यूट्रिफिकेशन रिएक्शन। तो जैसे मान लो अम्ल आप ले लें एच सी एल और क्षार ले लें एन ए ओ एच, तब आप अभिक्रिया कराएंगे तब क्या बनेगा? एन ए सी एल और एच टू। तो इस अभिक्रिया को क्या कहेंगे? उदासीनीकरण अभिक्रिया। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। लवण उदासीनीकरण अभिक्रिया द्वारा अम्ल और क्षार के संयोजन से बनता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, जब पीएच मान सात से चौदह की ओर बढ़ता है तो ये दर्शाता है कि, फ्रेंड्स ये क्या दर्शाता है? ओ एच आयन की सांद्रता में वृद्धि हो रही है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर सात से चौदह की ओर बढ़ रहा है तब ओ एच आयन में वृद्धि हो रही है, लेकिन इधर को बढ़ रहा है तब क्या हो रहा है? एच प्लस आयन में वृद्धि हो रही है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, अत्यधिक अम्लीय मिश्रण का पीएच मान होता है। तो जितनी पीएच की वैल्यू कम होगी उतना ही ज़्यादा अम्लीय होगा। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, ज़ीरो। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें।
कुछ पीएच मान मैं आपको बता देता हूँ जो आपके एग्ज़ाम में पूछ सकते हैं और जब ये NTPC का एग्ज़ाम हुआ था पूछे भी गए थे। जैसे कि समुद्री जल, समुद्री जल का पीएच मान कितना होता है? आठ पॉइंट पाँच। नेक्स्ट हमारा रक्त यानी कि ब्लड, ब्लड का कितना होता है? तो ब्लड का होता है सेवन पॉइंट फोर। दोस्तों सेवन पॉइंट फोर ब्लड का होता है। इसे मैं याद कैसे रखता हूँ उसी तरह से मैं आपको बता देता हूँ। ग्रेट खली, ग्रेट खली आपने सुना होगा, रेसलर है, कुश्ती लड़ता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई में। उसकी हाइट कितनी है? सात पॉइंट सात फुट चार इंच। तो इसी से आप ध्यान रखें कि खली के अंदर ब्लड बहुत है, उसकी हाइट कितनी है? सात पॉइंट सात फुट चार इंच। तो इसी तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है लार यानी सलाइवा, सलाइवा कितना होता है? छः पॉइंट पाँच। दूध, दूध का कितना होता है? सिक्स पॉइंट फोर। नेक्स्ट हमारा मूत्र, मूत्र का कितना होता है? सिक्स। उसके बाद है हमारा नींबू, तो नींबू कितना होता है? दो पॉइंट दो। दोस्तों ये ऐसे पीएच मान हैं जो बहुत एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, तो आप एटलीस्ट इन्हें ज़रूर ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, तीन विलयनों में एक्स वाई जेड का पीएच मान क्रमशः दो ग्यारह सात है, उन्हें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले एक्स यानी सबसे कम, उसके बाद जेड, उसके बाद क्या आएगा? वाई। अगला क्वेश्चन हमारा, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? अभी मैंने आपको बताया है कितना होता है, दो पॉइंट दो। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा, कौन से एक उपयोग सामान्यतः सटीक पीएच को मापने के लिए संकेतक के रूप में किया जाता है? तो किसका यूज़ किया जाता है? यूनिवर्सल इंडिकेटर का। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, यूनिवर्सल इंडिकेटर। तो इससे हम क्या करते हैं, बिल्कुल सटीक मान पीएच वैल्यू का निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा घोल इन सभी में सबसे अम्लीय है? तो पीएच वैल्यू की जितनी ज़्यादा कम से कम होगी उतना ही ज़्यादा अम्लीय होगा। तो क्या होगा, पीएच का मान ज़ीरो वाला घोल सबसे ज़्यादा अम्लीय होगा। इस तरह की स्केल होती है, ये सात और ये चौदह। इधर को बढ़ेंगे तो क्या बढ़ेगी, क्षारकता बढ़ेगी। इधर को बढ़ेंगे तब क्या बढ़ेगी, अम्लता बढ़ेगी। तो जितनी ज़्यादा वैल्यू सात से कम होगी उतनी ज़्यादा हमारा अम्लीय होगा <clears throat> विलयन, और जितनी सात से ज़्यादा होगी चौदह की ओर उतना ही हमारा विलयन क्या होगा, क्षारीय होगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, निष्क्रिय विलयन का पीएच मान होता है। तो निष्क्रिय विलयन यानी कि उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होगा, सात। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा घोल क्षारीय है? तो इनमें से क्षारीय कौन सा है? ए। तो H plus बराबर कितना होगा? एक गुणा दस की घात सात। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पीएच मान सात से चौदह में यदि वृद्धि किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो किसका प्रतिनिधित्व करती है? ओ एच आयन की सांद्रता में वृद्धि का। तो ओ एच की सांद्रता बढ़ेगी जब हम सात से चौदह की ओर जाएंगे, लेकिन सात से हम जीरो की ओर जाएंगे तब किसकी सांद्रता बढ़ेगी? H plus ion की। इस चीज़ को भी आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी विलयन का पीएच सात से बढ़कर चौदह हो जाता है तो ये विलयन आयन की सांद्रता में वृद्धि को दर्शाता है। वही क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ओ एच निगेटिव। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक विलयन का पीएच तीन है, जब पीएच छः तक परिवर्तित होता है तो H plus ion सांद्रता में क्या होता है? H plus ion में सांद्रता में क्या होगा फ्रेंड्स? एक हज़ार गुना घट जाती है। मैंने आपको बताया है जीरो से सात, सात से हम नीचे को आएंगे तो H plus ion की सांद्रता बढ़ती है, लेकिन जीरो से हम सात की ओर जाएंगे तब क्या होगा? H plus ion की सांद्रता घट जाएगी, यानी कम हो जाएगी। तो ऑप्शन डी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा, एक हज़ार गुना घट जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा, उस विलयन का पीएच मान क्या होगा जिसके हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता एक गुणा दस की घात पाँच मोल प्रति लीटर है। तो ऐसे क्वेश्चन को आप सॉल्व करने के लिए क्या करें, डायरेक्ट जो घात है उससे आप निकाल सकते हैं। बस एक ट्रिक के तौर पे बता रहा हूँ, क्योंकि लॉग भी इतना ज़्यादा आपको लोगों को पता नहीं होगा किस तरह से करते हैं, वैसे करके भी दिखा देता हूँ। H plus बराबर कितना होगा, लॉग दस की घात पाँच, तो इस पाँच को हम इधर ऊपर लिख देते हैं लॉग टेन, तो इसका मान कितना आ जाएगा पाँच। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स आपको इस तरह के दिखे तो आप डायरेक्ट पावर को पीएच वैल्यू मान लें, इससे आपका आंसर गलत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक पदार्थ की पीएच मान सात से कम होता है तो इससे माना जाएगा, तो इसे क्या माना जाएगा? अगर सात से कम होगा तो हम इसे क्या मानेंगे? अम्ल। और अम्ल के अम्ल को हम क्या कहते हैं? एसिड, यानी कि तेजाब। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। पीएच निकालने के लिए आप किस तरह से प्रदर्शित करते हैं, लॉग H plus nine, या इस तरह से भी आप इसे लिख सकते हैं pH log one plus H ion, इस तरह से भी आप इसको लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के लवणों का पीएच मान होता है।
तो प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के लवणों का पीएच मान आपसे पूछा गया है, कितना होता है? सात। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, प्राय अम्ल और क्षार के मध्य उदासीनीकरण के द्वारा बनाए जाते हैं और इनका पीएच मान कितना होता है? सात। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि एक्स का पीएच मान नौ है तो वाई का पीएच मान दो है, जेड का पीएच मान छः है और ए का पीएच मान तेरह है, तो निम्नलिखित में से किस जोड़े में मजबूत एसिड बेस, मजबूत बेस है? तो किसमें है? डी में, वाई और ए। ऑप्शन नंबर हमारा ए डी करेक्ट हो जाएगा, वाई और ए। तो वाई का पीएच मान कितना है? दो है। तो ये क्या हो गया? प्रबल एसिड या अम्ल। और ए, ए का पीएच मान कितना दिया गया है? तेरह। तो आप देख सकते हैं ये क्षार, प्रबल क्षार हो गया और ये प्रबल अम्ल हो गया। तो यही जोड़ा आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी लवण का पीएच मान शून्य है तो वो का लवण होता है, तो सशक्त एसिड और कमज़ोर बेस होगा। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। यदि किसी लवण का पीएच मान जीरो से तीन पॉइंट पाँच के बीच होता है तो वो प्रबल अम्ल यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड होता है और एक दुर्बल क्षार भी होता है। जबकि लवण का पीएच मान दस पॉइंट पाँच से अधिक होता है तब वो क्या कहलाता है? प्रबल क्षार और दुर्बल अम्ल। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, विलयन ए का पीएच मान छः है, विलयन बी का पीएच मान आठ है, विलयन सी का पीएच मान दो है। किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक होगी, तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक किसमें होती है? जिसका पीएच मान ज़ीरो के करीब हो। तो ज़ीरो के करीब किसका है फ्रेंड्स? सी का, क्योंकि सी का, सी का पीएच मान कितना दिया गया है? दो। ए का कितना दिया गया है? छः। और बी का कितना दिया गया है? आठ। तो ज़ीरो करीब कौन है? सी। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन है, उदासीन विलयन का पीएच मान होता है कितना होता है? इजी क्वेश्चन है, बता चुका हूँ, सात। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पीएच स्केल किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता को मापता है, इसमें पी का क्या अर्थ है? तो पी का अर्थ फ्रेंड्स क्या होता है? आपको पी का मान बताना है, तो क्या होता है? पॉन्टेंस, जिसके जर्मन में अर्थ शक्ति पावर है। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। पीएच स्केल की खोज किसने की थी? आप ध्यान रखें, तो सोरेनसन ने, सोरेनसन ने। आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें।
अगला क्वेश्चन हमारा, किसी विलयन में का पीएच उसकी सांद्रता पर निर्भर करता है। तो किसकी सांद्रता पर निर्भर करता है फ्रेंड्स, आपको ये बताना है। तो किस पर करता है? हाइड्रोनियम आयन। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? शुद्ध जल। शुद्ध जल का पीएच मान सात पॉइंट पाँच, शुद्ध जल का कितना होता है? सात। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, विलयन ए का पीएच मान छः है, विलयन बी का पीएच मान आठ है, विलयन सी का पीएच मान दो है। किस विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक होगी? फिर वही क्वेश्चन है, ए का कितना दिया गया है? छः, बी का कितना दिया गया है? आठ, सी का कितना दिया गया है? दो। तो ज़ीरो करीब कौन है? ज़ीरो करीब कौन है? सी। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखें, इससे आप सारे क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विलयन का पीएच मान न्यूनतम होगा? किस विलयन का पीएच मान न्यूनतम होगा? तो इसमें से किसका न्यूनतम होगा? नींबू के रस का कितना होता है? दो पॉइंट दो। शुद्ध जल का कितना होता है? सात। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। रक्त का कितना होगा? अभी आप खाली की ट्रिक से बता सकते हैं कितना होगा, सात पॉइंट चार। अगला क्वेश्चन है, यदि एक लवण का पीएच मान बारह है तो ये का लवण है? तो ये किसका लवण होगा दोस्तों? तो ये दुर्बल अम्ल होगा और प्रबल क्षार होगा, क्योंकि ये किसके करीब है? क्षार के ज़्यादा, स्ट्रॉन्ग क्षार के ज़्यादा करीब है, और तो प्रबल क्षार होगा और दुर्बल क्या होगा? अम्ल होगा। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, का पीएच पीएच के कागज के प्रत्यक्ष प्रयोग में पता नहीं लगाया जा सकता। तो किसमें पता नहीं लगाया जा सकता? ठोस सोडियम बाइकार्बोनेट का पीएच पीएच के कागज के प्रत्यक्ष प्रयोग से पता नहीं लगा सकते। ऑप्शन डी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी नमक का पीएच मान चौदह है तो वो नमक होता है। तो वो नमक क्या होगा? क्योंकि चौदह चौदह इसे स्केल से लिख समझते हैं, ये क्या है? ज़ीरो। तो इसे हम स्केल समझ सकते हैं। थोड़ा दोस्तों थोड़ी गड़बड़ हो गई थी, ज़ीरो सात और ये चौदह। अब नमक का पीएच दिया गया चौदह, तब ये किसके ज़्यादा करीब है? क्षार, प्रबल क्षार के ज़्यादा करीब है, यानी कि सशक्त एस क्या हो गया?
सशक्त क्या हो गया दोस्तों? सशक्त बेस हो गया। तो सशक्त बेस हो गया और ये किससे दूर है? जीरो से दूर है, यानी कि अम्ल से कमज़ोर, कमज़ोर अम्ल हो गया। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, कमज़ोर एसिड और सशक्त बेस, यानी कि आप इसे मान सकते हैं प्रबल क्षार और दुर्बल अम्ल। ऑप्शन बी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होगा फ्रेंड्स? आपको बताना है सात से अधिक। सात से कम होने पर क्या होगा? अम्लीय होगा। और सात होने पर क्या होगा? उदासीनीकरण या उदासीन विलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सार्वभौमिक सूचकों में चार से पाँच का पीएच मान क्या इंगित करता है? तो दोस्तों क्या इंगित करेगा ये? दुर्बल अम्ल, क्योंकि ज़ीरो से दूर है ये। अगर ज़ीरो के पास होता तब इसे हम क्या कह सकते थे? प्रबल अम्ल। दुर्बल क्षार नहीं हो सकता क्योंकि सात से कम है, प्रबल क्षार भी नहीं हो सकता क्योंकि सात से कम है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा विकल्प उस लवण को का उदाहरण है जिसका जलीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है? तो किसका होता है? अमोनियम क्लोराइड का। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, एक मिश्रण नीले लिटमस को लाल में बदल देता है, उसका पीएच होने की संभावना है। तो अम्ल क्या होता है? अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है। तो इसमें सात से कम कौन है? केवल एक ही ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए, जिसमें छः दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी विलयन से नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो इसका पीएच मान कितना होने की संभावना है? वही क्वेश्चन रिपीट कर दिया है, ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक के लिए थे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करना ना भूलें। फ्रेंड्स आप ये ना समझें ये रेलवे की बुक से कराए जा रहे हैं तो रेलवे में ही एग्ज़ाम में उसके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ये किसी भी एग्ज़ाम में पूछ सकते हैं, चाहे एसएससी का हो या रेलवे का हो या स्टेट लेवल का कोई एग्ज़ाम हो या आप बीएड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको कहीं कहीं से भी जिसमें केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे पूछ सकते हैं। तो आप ये ना समझें, सभी एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।